साथियों नमस्कार, मैं हूं Advocate Ashok Choudhary। साथियों आज कुछ नए टॉपिक पे अपन बात करेंगे। नए साल से मैंने बोला भी था कि शुरुआत करेंगे, तो धीरे-धीरे स्टेप बाय स्टेप अपन अलग-अलग कंट्रियों के बारे में मैं वीडियो से रिलेटेड बात भी करूंगा। स्टार्टिंग हालांकि मैंने ये बोला था कि अपना चैनल थोड़ा सा ग्रोथ कर जाए, लगभग एक लाख सब्सक्राइबर क्रॉस हो जाए तो थोड़ा सा मज़ा आता है काम करने में, क्योंकि अपने पास एक मैन पावर ज़्यादा हो जाती है, तो जहाँ कहीं पर भी अपन हाथ डालते हैं तो अपन को पॉजिटिव आंसर मिले। लेकिन कोई नहीं, आप लोगों ने सपोर्ट नहीं किया, कोई नहीं, अपना काम आपने नहीं किया, अच्छी बात है, लेकिन मैं भाई मेरा तो काम है, मैं तो करूंगा, लेकिन उसको थोड़ा सा टाइम लग जाएगा या थोड़ा सा धीरे ग्रोथ होगा वो सिस्टम, लेकिन हो जाएगा, don't worry. लेकिन सपोर्ट तो आपको ही करना पड़ेगा, मैं तो अकेला कुछ नहीं कर पाऊंगा इससे रिलेटेड, ठीक है साथियों। लेकिन कोई नहीं, आप धीरे धीरे सपोर्ट करेंगे तो अपन धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा ग्रोथ करके इस आज साथियों अपन बात करेंगे दुबई से रिलेटेड। जी हाँ, दुबई का रिलेटेड मेरा ये फर्स्ट वीडियो है। हालांकि यूरोप से संबंधित मैंने वीडियो पहले डाल रखे हैं, लेकिन जेन्युइन तरीके से जेन्युइन आप गल्फ की बात करेंगे, Dubai, Qatar, Muscat, Bahrain, Kuwait, Iran, Iraq, ठीक है, ये कंट्री आती हैं गल्फ में। और मुझे जहां तक नॉलेज है, इंडिया के 80% लोग गल्फ में रहते हैं। जी हाँ साथियों, यूरोप में तो भाई बहुत कम रहते हैं, बाकी कहाँ कंट्रियों में है, ज़्यादातर लोग गल्फ में ही हैं। और रिक्वायरमेंट भी अभी दुबई से रिलेटेड काफ़ी मेरे पास मैसेजेज या कॉल वगैरह आने लग गए, सर मलेशिया मलेशिया को पका दिया आपने, मलेशिया मलेशिया बोल बोल के, क्योंकि लगभग 200, 150, 200 के करीब वीडियो मैंने डाल भी दिए और आगे भी हालांकि डालते रहेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन आज अपन बात करेंगे दुबई से रिलेटेड। जी हाँ साथियों, दुबई की अपन शुरुआत करने से पहले आज मैं एक थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन के हिसाब से मैं कुछ बातें करना चाहूंगा कि दुबई से रिलेटेड अपन कौन से टॉपिक पे आगे चल के वीडियो के माध्यम से आप लोगों के माध्यम से आगे क्या करने जा रहे हैं। तो मैं बता दूं, दुबई से रिलेटेड, ठीक है, दुबई से रिलेटेड कोई भी जानकारी एक्स वाई जेड वो आपको अपने चैनल के माध्यम से अवेलेबल होगी, ठीक है। अब इसमें कौन सी कौन सी जानकारी है तो मैं बता दूं वीजा से रिलेटेड, ठीक है। अब वीजा कितने प्रकार के होते हैं, कौन सा वीजा है, किस तरह से लिया जाता है, कहां से लिया जाता है, इससे रिलेटेड अपन बात करेंगे, ठीक है। टिकट के बारे में बात करेंगे, दुबई की टिकट कहाँ से सस्ती, मतलब जो भी होती है, कहाँ से मिलती है, कैसे इसको किया जाता है। हालांकि लोग जो विदेश जाते हैं उनको नॉलेज होता है, लेकिन बहुत सारे लोगों को नॉलेज नहीं भी होता, तो ये जानकारी उनके लिए अच्छी रहेगी। इमिग्रेशन से रिलेटेड मेन बात इमिग्रेशन है, कोई भी कंट्री हो इमिग्रेशन इंपॉर्टेंट भाग होता है सबसे पहले। तो इमिग्रेशन से रिलेटेड हर कंट्री के बारे में जरूरी है जानना। तो दुबई से रिलेटेड भी अपन इमिग्रेशन से रिलेटेड बात करते रहेंगे, जिसमें E C N R passport, E C R passport, immigration कैसे करवाएं, वीज़ा कैसे होता है इमिग्रेशन में, स्टाम्पिंग वगैरह बहुत सारे, क्योंकि दुबई के 2018 में बहुत सारे रूल चेंज हो गए, ठीक है, तो उससे रिलेटेड भी अपन इसमें बात करते रहेंगे। जॉब से रिलेटेड बात करेंगे, क्योंकि गल्फ मैंने हर बार मैंने पहले भी बोला है कि जिस माहौल, जिस क्षेत्र में मैं रहता हूँ राजस्थान में, वहाँ पे गल्फ में मुझे नहीं लगता कि हमारे यहाँ से ज़्यादा और कोई विदेश में रहता होगा। गल्फ में सबसे ज़्यादा लोग हमारे यहाँ से रहते हैं, ठीक है। तो जॉब से संबंधित भी अपन वीडियो पे आगे बात करते रहेंगे, जिससे आप लोगों को फायदा उसमें मिलता रहेगा, ठीक है।
दूसरी बात मैं बता दूं, जॉब से रिलेटेड हमारे क्षेत्र में चीटिंग नहीं होती है, ये बात नोट करना। साफ सुथरा एरिया राजस्थान में सबसे बेस्ट है, चीटिंग नहीं होती है। हालांकि 19-20 का फर्क हो जाता है, वो उसको चीटिंग नहीं बोलते कि पैसे ले लिए ये वो फलाना ढिमका, ऐसा कुछ भी नहीं है। 19-20 का हो सकता है, बाकी चीटिंग नाम का यहाँ पे कोई ऐसा रोल नहीं होता, ठीक है साथियों। दूसरा बात जॉब से संबंधित के अलावा अपन बात करेंगे कंपनी से संबंधित। अगर आप विदेश जाते हैं, आपका वीजा आ रहा है या कहीं पर भी आपने अप्लाई किए कर रहे हो, तो बाकायदा आप मुझसे पूछताछ कर सकते हो कंपनी से रिलेटेड, क्योंकि गल्फ का नॉलेज मुझे सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बता पाऊंगा इसमें अच्छी तरीके से, ठीक है साथियों। विजिट टू वर्क के बारे में भी अपन आगे चल के बात करेंगे, ठीक है। विजिट टू वर्क दुबई में होता है कि नहीं होता है, कैसे लिया जाता है, वहाँ जाके कहाँ बंदा रूम ले, कहाँ होटल ले, कितना खर्चा उसका पड़ सकता है वगैरह वगैरह पे आगे अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है साथियों। दूसरा इसमें बात बता दूं मैं, भारत में जॉब, अब दुबई में इंडिया में सबसे ज़्यादा वैकेंसी आती है, कहाँ कहाँ आती है, कैसे कैसे होता है, कितना खर्चा वगैरह, उससे रिलेटेड भी अपन बात करते रहेंगे। अब हमारे यहाँ पे इंटरव्यू कैसे होता है, कि कितने प्रकार से इंटरव्यू होता है, कौन सी जॉब का इंटरव्यू कहाँ मिल सकता है, या मैं जिस क्षेत्र में रहता हूँ वहाँ पे इंटरव्यू कौन से तरीके से कब कब होते हैं, उससे रिलेटेड भी मैं आपके साथ बातें करता रहूँगा, ठीक है साथियों। और इनके अलावा दुबई में हेल्प, समझ गए, दुबई में किसी बंदे को प्रॉब्लम है कंपनी में, इमिग्रेशन में, पासपोर्ट, वही सिस्टम सेम मलेशिया वाले दिक्कत जैसे मलेशिया में होती है वैसे दुबई में भी हो सकती है, हर जगह ही होती है दिक्कत। तो जो बंदा घर से निकल गया उसको दिक्कत तय है, ये मान के चलिए आप, ठीक है। अन्य किसी भी प्रकार की हेल्प, जैसे मलेशिया से रिलेटेड अपन बात करते हैं आज तक, वैसे मलेशिया से अलावा जैसे दुबई में किसी भी प्रकार की अगर आपको हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी, आप मुझे कॉल कीजिए, मैं आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। जितनी जानकारी होगी मैं दूंगा, बाकी मैं कलेक्ट करके आपको जानकारी दूंगा। ये साथियों दुबई से रिलेटेड मेरा फर्स्ट वीडियो है, तो प्लीज़ चैनल को सबसे ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि इतने दिन दुबई मलेशिया से रिलेटेड था, अब अपन दुबई से रिलेटेड भी वीडियो बनाया करेंगे, क्योंकि मलेशिया में लोग कितने जाने वाले हैं, मात्र दस परसेंट। वो दुबई में लोग कितने जाने वाले हैं, मेरे हिसाब से पचास परसेंट, ठीक है। तो दुबई के लोग ज़्यादा हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा दुबई जाने वाले लोगों को वीडियो शेयर करें, उनसे channel subscribe जरूर करवा लें। हर रोज़ दुबई से रिलेटेड भी वीडियो आते रहेंगे, जिससे आपको जब भी आप दुबई जाने की इंटरेस्टेड हो, जब भी आप जाने की सोच रहे हो, कंपनी, एजेंट, पासपोर्ट वगैरह, तो आपको घर बैठे जानकारी मिलती रहे, जिससे आपको बार बार कॉल करने की जरूरत न पड़े, ठीक है साथियों। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, channel subscribe आप जरूर करें, अन्य लोगों से भी कराएं, ताकि अपना चैनल जितना जल्दी ग्रोथ होगा उतना जल्दी अपन आगे से आगे इसमें स्टेप बाय स्टेप चलते रहेंगे, जिससे आप लोगों को घर बैठे फायदा होता रहेगा, जिससे भविष्य में धोखाधड़ी शिकार होने से आप बच सकें। जय हिंद, वंदे मातरम।